हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारी आज की वीडियो में। आज हम कक्षा 7 का प्रश्न नंबर 4 करेंगे, जो कि एक समद्विबाहु त्रिभुज के लिए है। ये कहता है कि एक समद्विबाहु त्रिभुज बनाओ जिसका आधार दिया है रेखाखंड क ख के समान। ये रेखाखंड है आपका, और आधार के दोनों कोण कोण य के समान है। इस त्रिभुज के अंदर दो चीजें दी गई हैं, एक आधार दिया गया है और आधार पर जो दो कोण होते हैं दोनों कोण य के समान है, यानी कि एक ही कोण आपको दो जगह बनाना पड़ेगा। त्रिभुज कैसी बनानी है आपको? समद्विबाहु त्रिभुज। सबसे पहले समद्विबाहु त्रिभुज की हर एक प्रॉपर्टी यानी कि हर एक गुण का आपको पता होना चाहिए। एक बार हम थोड़ा सा बता देते हैं अगर नहीं पता तो, बाकी आप इसकी वीडियो भी देख सकते हैं। त्रिभुज के विषय में दो वीडियो मैंने बनाई है। समद्विबाहु त्रिभुज के अंदर ये कहता है अगर ये दोनों भुजाएं बराबर हैं तो ये दोनों कोण भी बराबर होंगे। अगर हम शीर्ष कोण का आधा करते हैं तो शीर्ष कोण का आधा आधार का भी आधा करेगा और ये कोण 90 डिग्री का बनेगा। यानी कि ये जो ऊंचाई है आपकी, ये एक तरह से ऊंचाई होगी। अगर ये कोण 90 डिग्री का है तो ये आपका लंब भी है, ये आपकी ऊंचाई भी है और ये आपका आधार का लंब अर्धक भी है, यानी कि आधार का आधा भी करता है और लंब भी होता है। लंब अर्धक का मतलब आधा भी करे और 90 डिग्री का कोण भी बने। तो ये आधार का लंब अर्धक भी है, सिर्फ लंब भी कह लेते हैं, और ये इस त्रिभुज की ऊंचाई भी होती है। अगर ये बातें आपको ध्यान है तो इस त्रिभुज को आप बना लोगे, बिल्कुल आसान है। शुरू करते हैं कैसे बनेगी ये त्रिभुज। सबसे पहले हम ये दोनों चीजें लेंगे, आधार और आधार का कोण। हम एक लाइन ले लेते हैं, 6 सेंटीमीटर की ले ली, इसका नाम हम रखेंगे क ख। ये क ख आधार है आपका। एक कोण लेंगे जिसका नाम होगा ये। ये सवाल बनाने के लिए आपको एक छठी कक्षा का क्वेश्चन है कि कोण के समान कोण बनाओ, वो भी आना जरूरी है। अगर आपको वो भी नहीं आता तो एक और वीडियो है जिसमें मैंने ये बता रखा है कि कोण के समान कोण कैसे बनाते हैं, वो भी आप देख सकते हो। तो हम दोनों चीजें ले सकते, ले चुके हैं, आधार भी और आधार कोण भी। चलो हम लेते हैं आधार को आधार के बराबर। आधार हमने 6 सेंटीमीटर का लिया था, इसको हमने ले लिया नीचे। अब इसके दोनों सिरों पर, इस आधार का नाम मान लेते हैं कि ए ब है। इसके दोनों सिरों पर आधार पर जो कोण बनते हैं उन्हीं को आधार कोण कहेंगे, क्योंकि ये आधार है, इसके इस तरफ कोण बनेगा उसको भी आधार कोण कहा जाएगा, इस तरफ जो कोण बनेगा उसको भी आधार कोण कहते हैं। और ये दोनों ही कोण यह के समान है, यानी कि इस किनारे पर और इस किनारे पर, दोनों किनारों पर आपको यह के समान कोण बनाना है। कैसे बनाएंगे?
सबसे पहले जितना प्रकार खोलना चाहते हो खोलकर आप एक चाप लगाओगे यहाँ किनारे पर रखकर। जितना प्रकार खोल के ये चाप लगाई है उतना ही खुला रखकर एक चाप लगेगी ऐसे और दूसरी चाप लगेगी वैसे, क्योंकि दोनों ही किनारों पर हम समान कोण बना रहे हैं तो दोनों ही किनारों पर समान चाप लगेगी। अब इस कोण को देखना है हमने कितना है यहां से लेकर यहां तक। ये प्रकार रखा, इसके बराबर हम खोल चुके हैं। जितना कोण ये है उतना ही दोनों तरफ से कटेगा, इस तरफ से भी और इस तरफ भी। तो ये कोण भी आपका यह के समान हो गया और ये कोण भी आपका यह के समान हो गया। अब इन दोनों को मिला दोगे ए और ब से, जहां भी ये भुजाएं मिलेंगी वहां पर आपका स बिंदु आ जाएगा और आपकी ए ब से त्रिभुज बन जाएगी। तो आज के लिए इतना ही, आगे फिर मिलेंगे। धन्यवाद।